दोस्तों हम लाइव आ चुके हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं और यह rakhi Gulzaar ji ka ghar है।
rakhi Gulzaar ma'am का bungalow rakhi Gulzaar ma'am का
और आपको बताना चाहेंगे जो करण अर्जुन में और सलमान खान और शाहरुख खान की माँ बनी थी और करण अर्जुन में एक डायलॉग फेमस है जिसको आप तो जानते ही होंगे, मेरे करण अर्जुन ज़रूर आएंगे। और गुलजार साहब जी से rakhi Gulzaar जी की शादी हुई। और आपको बताना चाहेंगे यह जो बिल्डिंग या अपार्टमेंट आप देख पा रहे हैं ना, mumbai के पाली हिल में है। और आपको बता दें नरगिस दत्त रोड के ही थोड़ी दूर पे है। और अब यहाँ र-, rakhi Gulzaar जी आप मूवी से फिल्मों से दूरी वगैरह बना चुके हैं। आखिर, अ, प्रेजेंट टाइम में, अ, जैसे किस तरह से, अ, यह लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं, बहुत सारी बातें हम लोग इन लोगों के बारे में जानेंगे और बहुत सारी, अ, अच्छी अच्छी बातें भी जानेंगे। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ेंगे और बहुत सारी बातें आपको बताना चाहूँगा। आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पे, अ, अ, जो यहाँ पे हिंदी मूवीज़ में मतलब बहुत सुपर डुपर मूवी इनकी गई है करण अर्जुन के बाद भी, तो कौन-कौन सी मूवियाँ थी, कौन-कौन सी उपलब्धियाँ थी, सारा कुछ यहाँ पे।
हे गाइज, कैसे हैं आप लोग। और आज की इस वीडियो में ना हम चलने वाले हैं और आपको दिखाने वाले हैं rakhi Gulzaar ji ka ghar, अ, जो करण अर्जुन में ना जो माँ की रोल ली थी सलमान खान और शाहरुख खान जी के, यानी करण अर्जुन की जो माँ थी rakhi Gulzaar जी, उनका घर दिखाने वाले हो किस तरह से किस जगह पे रहती हैं। और करण अर्जुन से काफ़ी पॉपुलैरिटी उनको मिला और उनकी नेटवर्थ क्या है और बहुत सारी बातें आपको बताने वाला हूँ उनके बारे में जो शायद अनसुनी हो, अनजानी हो आपसे, तो उनके बारे में आई बहुत सारी बातें जान लेते हैं, सीख लेते हैं और देख लेते हैं और बायोग्राफी वगैरह उनका जानेंगे किस तरह से उनका जीवन शैली है, क्या क्या मतलब प्रक्रिया है, सारे कुछ बताने वाले इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक भी, क्योंकि डेली का डेली मैं इसी तरह की वीडियो लेकर आया करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, आप लोग भूल जाते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ चलते हैं और सीख लेते हैं, देख लेते हैं कैसे कैसे क्या है।
दोस्तों आप जो घर देख पा रहे हैं यही rakhi Gulzaar ji ka ghar है।
rakhi Gulzaar ma'am का bungalow rakhi Gulzaar ma'am का
और आपको बता दें यह, अ, जो है इनकी शादी गुलजार साहब जी से हुई और करण अर्जुन मूवी तो आप लोगों ने देखा ही होगा। और आपको बताना चाहेंगे कि उसी में जो यहाँ पर सलमान खान और यहाँ पे शाहरुख खान जी की माँ बनी थी, अ, उनका ही यह घर है और यह rakhi Gulzaar ji ka ghar है जिनका शादी गुलजार साहब जी से हुई। यह घर mumbai के पॉली हिल इलाके में है और आपको बता दें नरगिस दत्त रोड के सामने और यहाँ पे थोड़ी दूर पे ही है। और आपको ये भी बता दें कि दोस्तों यहाँ पे आस, यहाँ पर अभी फिल्मों से दूरी बना चुकी हैं और लेकिन अब यहाँ पे दोस्तों इनका जीवन यापन किस तरह से हो रहा है, बहुत सारी बातें आपको बताने वाले हैं। और आपको ये भी बताना चाहेंगे दोस्तों कि यहाँ पर जो गुलजार साहब जी हैं ना, वह स-, अ, संपूर्ण कलाकार हिंदी फिल्म, अ, मतलब बहुत सारी मतलब फिल्मों का निर्देशक भी हैं यह। और यहाँ पर एक इनकी एक बेटी है मेघना गुलजार, जो हिंदी फिल्म निर्देशक भी हैं। तो देख सकते हैं जो घर वगैरह है काफ़ी शानदार है, गेट वगैरह का नज़ारा बिल्कुल ग्रीन ग्रीन है और हरियाली वगैरह खास यहाँ पे लगी हुई है ताकि शुद्ध वातावरण, साफ वातावरण मिल सके और शुद्ध हवाएं वगैरह मिल सके। ग्री-, ग्रीनरी से देख सकते हैं कितना अच्छा घर अंदर की तरफ सजा हुआ, गेट का क्या शानदार लोकेशन है और यहाँ पे बालकनी वगैरह कितना अच्छे से सजाया गया है। यह दोस्तों, अ, जो घर है यह mumbai में पॉली हिल इलाके में है। और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर जो एरिया है ना बिल्कुल बॉस एरिया है, बॉस इलाके में यह घर पड़ता है।
और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर यह जो एरिया है उसमें बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेस का घर है। तो यहाँ पर आइए, यहाँ पर rakhi Gulzaar ji के बारे में और कुछ बातें जान लेते हैं और उनका यही घर है। आइए एक एक पॉइंट हम लोग जानते हैं। आपको बताना चाहेंगे दोस्तों, rakhi Gulzaar ji का जन्म 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस यानी जिस दिन अपना देश आज़ाद हुआ, आ, हिंदी फिल्मों की अभिनेत्री हैं और यह आ, इनका जन्म 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ। वह व्यापक रूप से केवल राखी के रूप में ही जानी जाती हैं। वह मुख्य रूप से हिंदी फिल्मों और साथ ही कई बंगाली फिल्मों में भी दिखाई दी हैं। चार दशक तक किए गए अभिनय में उन्होंने कई अन्य पुरस्कारों के अलावा तीन फिल्म मेयर पुरस्कार और एक राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीती हैं। फिल्म मेयर में राखी को 16 बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए आठ बार और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए आठ बार नामांकित किया गया, जिससे वह माधुरी दीक्षित और रानी मुखर्जी के साथ महिला श्रेणियों में सबसे अधिक नामांकित कलाकार हैं। इनका जन्म पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। और दोस्तों अब यहाँ पर व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो यहाँ पर राखी का जन्म भारत की आज़ादी की घोषणा के कुछ ही घंटों के बाद पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पश्चिम बंगाल के नदिया जिले के राणाघाट में एक बंगाली परिवार में हुआ था। राखी के किशोरावस्था में ही बंगाली फिल्मों के निर्देशक अजय विश्वास से शादी हो गई थी, पर यह शादी असफल रही और अभी वह विख्यात फिल्म निर्देशक, कवि एवं गीतकार गुलजार की पत्नी हैं। वर्ष 2003 में उन्हें पद्मश्री की उपाधि से सम्मानित किया गया। इनका फिल्मी सफ़र उन्नीस सौ सड़सठ में 20 वर्षीय राखी ने अपनी पहली बंगाली फिल्म बधु बारन में अभिनय किया। उसके बाद उन्हें 1970 में अपनी पहली हिंदी फिल्म राजश्री प्रोडक्शन की जीवन मृत में धर्मेंद्र के साथ मुख्य भूमिका की पेशकश की गई। उन्नीस सौ इकहत्तर में राखी ने शर्मीली में शशि कपूर के साथ दोहरी भूमिका निभाई। उसी वर्ष उन्होंने लाल पत्थर और पारस में भी अभिनय किया। सभी तीन फिल्में लोकप्रिय थीं और वह 1970 के दशक में हिंदी सिनेमा की अग्रणी अभिनेत्री बन गए। आपको बता दें उनके अभिनय की शहजादा उन्नीस सौ बहत्तर में आई थी, आँखों आँखों में उन्नीस सौ बहत्तर, हीरा पन्ना बहुत काफ़ी हिट मूवी थी उन्नीस सौ तिहत्तर, दाग उन्नीस सौ तिहत्तर, हमारे तुम्हारे उन्नीस सौ तिहत्तर, आंचल उन्नीस सौ अस्सी, श्रीमान श्रीमती उन्नीस सौ बयासी और ताकत उन्नीस सौ बयासी में प्रशंसित हुई। राखी ने शशि कपूर के साथ दस रिलीज फिल्मों में काम किए, जिनमें शर्मिली उन्नीस सौ इकहत्तर और आपको बता दें दोस्तों जानवर और इंसान उन्नीस सौ बहत्तर, कभी कभी उन्नीस सौ छिहत्तर में, दूसरा आदमी उन्नीस सौ सतहत्तर में, त्रिशड़ा उन्नीस सौ अठहत्तर में, बसेरा उन्नीस सौ इक्यासी में, बंधन कच्चे धागों का उन्नीस सौ तिरासी में आया था, जमीन आसमान उन्नीस सौ चौरासी में और पिघलता आसमान उन्नीस सौ पचासी में।
rakhi Gulzaar मैम का बंगलो rakhi Gulzaar मैम का बंगलो।
और यदि करण अर्जुन की बात करें तो उन्नीस सौ पंचानवे में करण अर्जुन आया और बॉर्डर मूवी उन्नीस सौ संतानवे में और सोल्जर उन्नीस सौ अंठानवे में, एक रिश्ता इनका दो हज़ार एक में और दिल का रिश्ता दो हज़ार दो में। आपको बता दें आखिर उनकी आखिरी फिल्म 2003 में शुभ मुहूर्त थी, जिसमें के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता था। वह तब के तब से फिल्म उद्योग में सेवानिवृत्त है, मतलब तब से यहाँ पर मूवी वगैरह में नहीं काम करती। आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर इनकी प्रमुख फिल्में हैं तलाश, शुभ मुहूर्त, दिल का रिश्ता, एक रिश्ता, और बादशाह, बारूद और जीवन युद्ध, करण अर्जुन में दुर्गा सिंह का चरित्र निभाया इन्होंने। और आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर बाजीगर मतलब बहुत सारी फेवरेट मूवियाँ इनकी हैं। जो भी मूवी इनकी आपको फेवरेट लगती है, सबसे अच्छी मूवी है जिसे आप बार बार रिपीट करके देखते हैं ना, तो उस मूवी का ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में ना कमेंट करके नाम बताइएगा जिसे आप बार बार देखना पसंद करते हैं, ठीक है। और भी इनके बारे में और सारी कुछ बातें जान लेते हैं। तो आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर राखी ने पहली बार साल उन्नीस सौ सड़सठ में मैंने बताया ही पहली मूवी इनकी आई थी। और आपको बता दें दोस्तों कि एक भारतीय अभिनेत्री हैं और इन्होंने मतलब बहुत सारी मूवियाँ की हैं जिसमें से काफ़ी हिट मूवी करण अर्जुन साबित हुई थी। और आपको बताना चाहेंगे दोस्तों rakhi Gulzaar ji की यहाँ पर एक बेटी है मेघना गुलजार जी, जो भी हिंदी फिल्म निर्देशक भी हैं, ठीक है। और आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पे दोस्तों इनका फिल्म आया था एक हमारे तुम्हारे, जिनमें इन्होंने माया का रोल निभाई थी और काफ़ी अच्छी मूवी वो भी थी। आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पर 1990 में फिल्म मेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री पुरस्कार मिला राम लखन के लिए। 1977 में फिल्म मेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार तपस्या के लिए। 1974 में फिल्म मेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री पुरस्कार दाग के लिए और राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2003 में मिला इनको शुभ मुहूर्त के लिए। और आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पर मैंने rakhi Gulzaar ji ka ghar दिखाया, आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और आप इनकी फेवरेट मूवी आपकी कौन सी है ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। आपको बताना चाहेंगे दोस्तों इसी तरह की हम वीडियो लेकर आया करते हैं, तो जिस भी एक्टर एक्ट्रेस का आपको घर देखना हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, मैं उनका घर ज़रूर दिखाऊंगा और उनकी बायोग्राफी भी बताऊंगा। और हमारी वीडियो कैसी रहे प्लीज़ सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब, ताकि इसी तरह की नई नई वीडियो हम लेकर आया करें। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.